नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with Dk में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे दोस्तों अधिगम के 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। ये भाग 2 है, मैं भाग 1 पहले ही बना चुका हूं। यदि उस वीडियो को आपने नहीं देखा है तो उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों ये 250 प्रश्नों की सीरीज है। इसमें मैं आपको बता दूँ कि इसमें इक्यावन से लगाकर 106 प्रश्न तक दोस्तों 50 प्रश्न पूरे होंगे, क्योंकि जो 6 प्रश्न हैं इसमें जो मैंने पहला भाग बनाया है वही प्रश्न दोस्तों रिपीट हो रहे थे, इसलिए उन प्रश्नों को मैंने हटा दिया है और आगे वाले प्रश्नों को मैंने ले लिया है। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट देखिए और अंत में मुझे ज़रूर बताइएगा कि जो आज का वीडियो है वो आपको कैसा लगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है,
बालक सामाजिक व्यवहार को तीव्र गति से सीखता है। कौन सी अवस्था में सीखता है दोस्तों? बालक सामाजिक व्यवहार को तीव्र गति से, चार ऑप्शन आपके सामने, इसमें से बताना है। तो इसका राइट आंसर होगा बालक सामाजिक व्यवहार को तीव्र गति से सामाजिक विकास की अवस्था में सीखता है। अगला प्रश्न है, सामूहिक व्यवहार को बालक प्रथम रूप से सीखता है। कब सीखता दोस्तों? शैशवावस्था के प्रारंभ में, शैशवावस्था के अंत में, बाल्यावस्था के प्रारंभ में या फिर बाल्यावस्था के अंत में। तो इसका राइट आंसर है सामूहिक व्यवहार को बालक प्रथम रूप में शैशवावस्था के अंत में सीखता है। अगला प्रश्न है, गिरोह बनाने की प्रवृत्ति बालक सीखता है। कब सीखता है? बाल्यावस्था में, शैशवावस्था में, ए एवं बी दोनों में या फिर शैशवावस्था के अंत में। तो इसका राइट आंसर है जो गिरोह बनाने की प्रवृत्ति है वो बालक बाल्यावस्था में सीखता है। अगला प्रश्न है, सामाजिक भावना से संबंधित कार्यों को बालक सीखने लगता है। चार ऑप्शन दोस्तों आपके सामने, इसमें से बताना है। तो इसका राइट आंसर होगा जो सामाजिक भावना से संबंधित कार्यों को बालक बाल्यावस्था में सीखता है। अगला प्रश्न है, आत्म प्रेम अर्थात स्वयं को आकर्षक बनाने की गतिविधियों को बालक सीखता है। बाल्यावस्था में, किशोरावस्था में, शैशवावस्था में या फिर इनमें से सभी में। तो इसका राइट आंसर है आत्म प्रेम अर्थात स्वयं को आकर्षक बनाने की गतिविधियों को बालक किशोरावस्था में सीखता है। अगला प्रश्न है, किशोरावस्था में बालकों द्वारा समायोजन की प्रक्रिया को सीखने में अस्थिरता का समावेश होने का कारण है। क्या कारण है दोस्तों? आपके सामने चार ऑप्शन है। तो इसका राइट आंसर है किशोरावस्था में बालकों द्वारा समायोजन की प्रक्रिया को सीखने में अस्थिरता का समावेश होने का जो कारण होता है वो संवेगों की तीव्रता होता है। अगला प्रश्न है, सामाजिक कार्यों में उत्साह एवं तीव्रता का प्रदर्शन एवं उन्हें सीखने की प्रक्रिया किस अवस्था में तीव्र गति से संभव होती है? किस अवस्था में होती है दोस्तों तीव्र गति से संभव? चार ऑप्शन दिए हुए हैं आपके सामने, इसमें से बताना है। तो इसका राइट आंसर है सामाजिक कार्यों में उत्साह एवं तीव्रता का प्रदर्शन एवं उन्हें सीखने की प्रक्रिया किशोरावस्था में तीव्र गति से संभव होती है। अगला प्रश्न है, सामाजिक विकास एवं कार्यों के सीखने में प्रभाव होता है, किसका होता है? वंशानुक्रम का, नैतिकता का, मानवता का या फिर मूल्यों का। तो इसका राइट आंसर है सामाजिक विकास एवं कार्यों के सीखने में वंशानुक्रम का प्रभाव होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य बालक को सामाजिक गुणों को सीखने में सहायता करता है? चार ऑप्शन है दोस्तों, इनसे बताना है। तो इसका सही आंसर होगा खेल और पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाएं, ये दोनों ही दोस्तों बालक को सामाजिक गुणों को सीखने में सहायता करता है। तो इसका राइट आंसर है ए एवं बी दोनों। अगला प्रश्न है, सामाजिक कार्यों को सीखने के लिए आवश्यक है, क्या आवश्यक है दोस्तों? आपके सामने चार ऑप्शन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सामाजिक कार्यों को सीखने के लिए उत्तम स्वास्थ्य, मानसिक स्वास्थ्य और संवेगात्मक स्थिरता तीनों ही आवश्यक है। तो इसका राइट आंसर है इनमें से सभी। अगला प्रश्न है, क्रो एंड क्रो के अनुसार कौन से विकास साथ साथ चलते हैं? दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन है, ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्रो एंड क्रो के अनुसार सामाजिक विकास एवं संवेगात्मक विकास दोनों साथ साथ चलते हैं। अगला प्रश्न है, हरला के अनुसार बालक सर्वाधिक सामाजिक कार्यों को सीखता है, कब सीखता है? समूह में, व्यक्तिगत रूप से, सामाजिक प्रशिक्षण से या फिर इनमें से सभी से। तो इसका राइट आंसर है हरला के अनुसार बालक सर्वाधिक सामाजिक कार्यों को समूह में सीखता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य सामाजिक विकास को प्रभावित करता है? दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है वो कौन सा तथ्य है जो सामाजिक विकास को प्रभावित करता है। तो इसका राइट आंसर है संवेगात्मक विकास, मानसिक विकास और वंशानुक्रम, ये तीनों ही सामाजिक विकास को प्रभावित करता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा इनमें से सभी होगा। अगला प्रश्न है, तथ्यात्मक ज्ञान को सीखने में सर्वप्रथम आवश्यकता होती किसकी होती है? उपकरणों की, प्रयोगशाला की, दोनों की या फिर भाषाई विकास की। तो इसका राइट आंसर है तथ्यात्मक ज्ञान को सीखने में सर्वप्रथम भाषाई विकास की आवश्यकता होती है। अगला प्रश्न है, शैशवावस्था में भाषाई तथ्यों के सीखने में सबसे अधिक प्रभाव पड़ता है, किसका पड़ता है? दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शैशवावस्था में भाषाई तथ्यों के सीखने में सबसे अधिक प्रभाव परिवार की संस्कृति एवं सभ्यता का पड़ता है। अगला प्रश्न है, सामान्य भाषाई अधिगम की स्थिति में बालक लगभग 200 से 225 तक शब्द किस आयु वर्ग में सीखता है? किस आयु वर्ग में सीखता है? दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन रखे हैं, इसमें से बताना है। तो इसका राइट आंसर होगा सामान्य भाषाई अधिगम की स्थिति में बालक लगभग 200 से 225 तक शब्द दो वर्ष की आयु वर्ग में सीखता है। अगला प्रश्न है,
में से कौन सी संस्था भाषाई तथ्यों को सीखने में बालक की सहायता करती है? दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका राइट आंसर है समुदाय एवं घर, विद्यालय एवं परिवार और सामाजिक एवं आर्थिक स्थिति तीनों ही भाषाई तथ्यों को सीखने में बालक की सहायता करती है। तो इसका राइट आंसर है ये सभी। अगला प्रश्न है, स्मिथ के अनुसार जन्म के बाद के प्रथम दो वर्षों में लंबी अवधि तक रोगग्रस्त होने के कारण भाषाई विकास की क्रिया हो जाती है। कैसी हो जाती है? मंद, सामान्य, दोनों या फिर तीव्र। तो इसका सही आंसर है जो भाषाई विकास की क्रिया है वो मंद और सामान्य दोनों हो जाती है। तो इसका राइट आंसर है ए एवं बी दोनों। अगला प्रश्न है, भाषाई अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक है। दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका राइट आंसर है जो भाषाई अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक है वो स्वास्थ्य और बुद्धि दोनों है। तो इसका राइट आंसर है ए एवं बी दोनों। अगला प्रश्न है, भाषाई अधिगम सर्वाधिक प्रभावित होता है किससे होता है? दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका राइट आंसर है जो भाषाई अधिगम सर्वाधिक प्रभावित होता है वो हकलाने से और तुतलाने से दोनों से होता है। तो इसका राइट आंसर है ए एवं बी दोनों से। अगला प्रश्न है, सृजनात्मक विकास में निहित होती है क्या होती है? दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका राइट आंसर है सृजनात्मक विकास में बाल कल्पना निहित होती है। अगला प्रश्न है, बालक द्वारा मिट्टी के घर एवं खिलौनों का निर्माण करना सूचक है किसका है? दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका राइट आंसर है बालक द्वारा मिट्टी के घर एवं खिलौनों का निर्माण करना सृजनात्मक विकास का सूचक है। अगला प्रश्न है, बालक में आयु की वृद्धि के साथ साथ कल्पना का स्वरूप होता है कैसा होता है? तो इसका राइट आंसर है बालक में आयु की वृद्धि के साथ साथ कल्पना का स्वरूप मंद होता है। अगला प्रश्न है, एक बालक एक मूर्ति को देखकर उसे बनाने का प्रयास करने लगता है, उसके इस मूल में समाहित है क्या समाहित है? दोस्तों इस मूल में चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका राइट आंसर है उसके इस मूल में सृजनात्मकता समाहित है। अगला प्रश्न है, बालक द्वारा राजा, चोर एवं सिपाही की भूमिका का निर्वहन करना एवं उनकी गतिविधियों को सीखना निर्भर करता है किस पर निर्भर करता है? चार ऑप्शन है दोस्तों, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है उनकी गतिविधियों को सीखना सृजनात्मकता के विकास पर निर्भर करता है। अगला प्रश्न है, सौंदर्यात्मक विकास एवं मूल्य अधिगम से संबंधित है। दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका राइट आंसर है सौंदर्यात्मक विकास एवं मूल्य अधिगम प्रत्यक्ष रूप से और अप्रत्यक्ष रूप से संबंधित है। तो इसका राइट आंसर है ए एवं बी दोनों से। अगला प्रश्न है, संगीत एवं लोकगीत का अधिगम बालक शीघ्रता से करते हैं क्योंकि इसमें निहित है। इसमें क्या निहित है दोस्तों? चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है क्योंकि इसमें सौंदर्य पक्ष और भाव पक्ष दोनों ही निहित होते हैं। तो इसका राइट आंसर है ए एवं बी दोनों। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक संसाधनों का अधिगम में प्रयोग करने के लिए छात्रों में किस विकास की आवश्यकता होती है? किस विकास की आवश्यकता होती है दोस्तों? चार ऑप्शन है आपके सामने, इसमें से बताना है। तो इसका राइट आंसर है प्राकृतिक संसाधनों का अधिगम में प्रयोग करने के लिए छात्रों में सौंदर्यात्मक विकास की आवश्यकता होती है। अगला प्रश्न है, सीखने के नियमों के प्रतिपादक है। तो बहुत ही सरल प्रश्न है दोस्तों, आपको सभी को पता होगा। तो इसका राइट आंसर है सीखने के नियमों के प्रतिपादक थॉर्नडाइक है। अगला प्रश्न है, सीखने के नियम आधारित है किस पर है दोस्तों? चार ऑप्शन आपके सामने, इसमें से बताना किस सिद्धांत पर आधारित है सीखने के नियम। तो इसका आंसर है सीखने के नियम प्रयास और त्रुटि विधि पर आधारित है। अगला प्रश्न है, प्रयास एवं त्रुटि द्वारा सीखना ही उद्दीपक प्रक्रिया का सिद्धांत है। तो इसका जो राइट आंसर है वो डी होगा। अगला प्रश्न है, व्यवहार के कारण व्यवहार में कोई भी परिवर्तन अधिगम है ऐसा कहा गया है, यह किसका कथन है, ये किसने कहा है? चार ऑप्शन है दोस्तों, इसमें से बताना है। तो इसका राइट आंसर है यहाँ गिलफोर्ड द्वारा कहा गया है। इसका राइट आंसर होगा डी वाला। अगला प्रश्न है, पावलोव था कहाँ के थे दोस्तों जो पावलोव है वो? तो जो पावलोव है दोस्तों वो एक रूसी मनोवैज्ञानिक थे। अगला प्रश्न है, अधिगम के विभिन्न सिद्धांत व्याख्या करते हैं। चार ऑप्शन है दोस्तों, किसकी व्याख्या करते हैं अधिगम के विभिन्न सिद्धांत? चार ऑप्शन इसमें से बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो अधिगम के विभिन्न सिद्धांत है वो अधिगम के उत्पन्न एवं व्यक्त होने की प्रक्रिया की व्याख्या करते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो चौथा होगा। अगला प्रश्न है, पावलोव ने संबंध प्रत्यावर्तन सिद्धांत का प्रयोग सर्वप्रथम किस पर किया? दोस्तों तो बहुत ही सरल, आपको सभी को पता होगा। तो इसका सही आंसर है इन्होंने सर्वप्रथम कुत्ते पर प्रयोग किया था। अगला प्रश्न है, अंतर्दृष्टि या सूझ का सिद्धांत के जनक, ये भी आपको सभी को पता होगा दोस्तों, ये भी आपने काफ़ी बार पढ़ा होगा। तो इसका राइट आंसर है जो अंतर्दृष्टि या सूझ का सिद्धांत के जनक कोहलर है। अगला प्रश्न है, अनुकरण सिद्धांत के द्वारा बालक में क्या विकसित किया जा सकता है? दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये। तो इसका राइट आंसर है अनुकरण सिद्धांत के द्वारा बालक में सद्विचार और सद्व्यवहार दोनों विकसित किया जा सकता है। अगला प्रश्न है, जिस सिद्धांत के अनुसार प्राणी किसी परिस्थिति को देख करके तथा अनुभव करके उसकी पूर्ण आकृति बनाते हैं, वह कौन सा सिद्धांत है दोस्तों? ये किस सिद्धांत के अंतर्गत आता है? तो यहाँ गेस्टाल्ट का सिद्धांत के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न है, बालक को सीखने के समय ही जिस क्रिया को सीखना होता है टेप रिकॉर्डर पर रिकॉर्ड करके उसका संबंध मस्तिष्क से कर दिया जाता है। यह कथन है अनुकरण द्वारा सीखना, सामूहिक विधियां, सुप्त अधिगम या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है यहाँ सुप्त अधिगम है। अगला प्रश्न है, निम्न में से अधिगम की विधियां हैं। दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है जो अधिगम की विधियां हैं कौन सी है। तो इसका सही आंसर है जो अधिगम की विधियां हैं वो अवलोकन विधि, करके सीखना और सुप्त अधिगम व सामूहिक विधि तीनों ही अधिगम की विधियां हैं। तो इसका राइट आंसर है ये सभी। अगला प्रश्न है, शिक्षण और अधिगम एक सिक्के के दो पहलू हैं। शिक्षण से अधिगम तथा अधिगम से शिक्षण की प्राप्ति होती है और दोनों गत्यात्मक प्रक्रियाएं हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो उपरोक्त सभी होगा। अगला प्रश्न है, सीखने की सूझ के सिद्धांत की शैक्षिक उपयोगिता निम्न में से नहीं है, या फिर इसकी जो विशेषता है वो एक कौन सी नहीं है। दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका राइट आंसर है यह सिद्धांत समय पर सीखने पर अधिक बल नहीं देता। यह सीखने के सूझ के सिद्धांत की शैक्षिक उपयोगिता नहीं है। अगला प्रश्न है, सीखने का सूझ के सिद्धांत में किस जानवर पर प्रयोग किया गया? दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो बहुत ही सरल प्रश्न है, आपने सभी ने पढ़ा होगा। तो इसका सही आंसर है सीखने का सूझ के सिद्धांत में चिंपाजी जानवर पर प्रयोग किया गया था। अगला प्रश्न है, अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक है। दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन है, उसमें बताना है कि अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं। तो इसका राइट आंसर है भूख एवं परिपक्वता, प्रशंसा एवं निंदा और शिक्षण पद्धति एवं अभ्यास तीनों ही अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक हैं। तो इसका राइट आंसर है ये सभी। अगला प्रश्न है, सीखने में रुकावट आने का कारण है। चार ऑप्शन है दोस्तों, इसमें से बताना है जो सीखने में रुकावट होने का कारण क्या है। तो इसका राइट आंसर है जो सीखने में रुकावट आने का कारण पुरानी आदतों का नई आदतों से संघर्ष, कार्य की जटिलता और शारीरिक सीमा तीनों ही सीखने में रुकावट आने का कारण है। तो इसका राइट आंसर है उपरोक्त सभी। लक्ष्य प्राप्ति में सूझ का महत्व माना है, किसने माना दोस्तों? आपके सामने चार ऑप्शन है। तो इसका राइट आंसर है जो लक्ष्य प्राप्ति में सूझ का महत्व ड्रेवर ने माना है। अगला प्रश्न है, सीखने की प्रक्रिया की एक प्रमुख विशेषता पठार है। यह कथन है दोस्तों, यह कथन किसका? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो यह कथन रास का है। अगला प्रश्न है, सीखने में उन्नति पूर्ण संभव है, सिद्धांत रूप में, व्यवहारिक रूप में, वांछनीय रूप में या फिर अवांछनीय रूप में। चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है जो सीखने में उन्नति पूर्ण सिद्धांत रूप में संभव है। अगला प्रश्न है, सीखने की आवश्यकता है। चार ऑप्शन है दोस्तों, जो सीखने की आवश्यकता है वो बालक की रुचि है, बालक के संवेग है, बालक का पूर्ण व्यक्तित्व है या फिर बालक का वंश है। तो इसका सही आंसर है जो सीखने की आवश्यकता बालक का पूर्ण व्यक्तित्व है। अगला और लास्ट प्रश्न है, सीखने की गति निर्भर करती है, किस पर करती है दोस्तों? सीखने की गति निर्भर, आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका राइट आंसर है तो सीखने की गति निर्भर करती है वो सीखने वाले की रुचि पर, जिज्ञासा पर और सीखने वाले की प्रेरणा पर निर्भर करती है। तो इसका राइट आंसर है इन सभी पर। तो दोस्तों ये 50 प्रश्न थे आज के। आपको 50 प्रश्न कैसे लगे प्लीज़ मेरे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक comments शेयर जरूर करिएगा। और अभी तक मेरे चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को दबाइए जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद।